हेलो फ्रेंड, मैं हूं amarjeet और आप देख रहे हो SainiTerraceKitchenGarden। तो आप ये सामने जो पौधा देख रहे हो, इस कंटेनर में मैंने दो तीन पौधे लगाए हुए हैं। एक ये खीरे का पौधा है, बहुत ही हेल्दी है, काफ़ी अच्छी ग्रोथ ये कर रहा है। और आप देख रहे हो इसके ऊपर वाले पत्ते बहुत सॉफ्ट से निकल रहे हैं और स्टेम अच्छी चल रही है, लेकिन जो नीचे वाले पत्ते हैं थोड़े से मोटे हो रहे हैं और मोटे होने के कारण वो थोड़े-थोड़े से उसके साथ-साथ, अ, मुड़ भी रहे हैं। तो कैसे ये पौधों के देखिए नीचे से आप देख रहे हो, ऐसे अगर हम पत्ता पलट कर, आजकल जो बरसात का मौसम है इसमें हमें ज़रूर चेक करते रहना चाहिए अपने पौधों के पत्तों को। तो अगर हम पलट कर देखें तो इनके नीचे ये ब्लैक कलर के या फिर येलो कलर के जो छोटे-छोटे कीड़े होते हैं वो लगे होते हैं। ये फंगस की तरह फैलते हैं, बहुत ज़्यादा फैलते हैं ये छोटे-छोटे कीट, और ये बरसात के मौसम में बहुत ज़्यादा फैलते हैं। तो सबसे पहले तो हमें जो फालतू की घास हमारे पौधों के जो आसपास उगी होती है कंटेनर्स में, वो निकालनी है। और दूसरी है कि जो हमारे ये पौधों के नीचे वाले पत्ते हैं जो मिट्टी से अटैच होते हैं या कहीं भी गमले से कंटेनर से अटैच हो रहे हैं, तो उनको इस तरह से कट कर दें। तो क्योंकि जब बरसात के छींटे पड़ते हैं नीचे तो वो मिट्टी उड़कर, अ, बरसात की बूंदों के साथ तो फिर पत्तों पर जाती है, तो उसी के कारण ये कीड़े पनप जाते हैं, उसी से फंगस हो जाता है। तो इन नीचे वाले पत्तों को हमें कट कर देना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लग जाए तो please like कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो इस तरह हम इन पत्तों को कट कर देंगे तो हमारे पौधे की जो आधी बीमारियां हैं वो कम हो जाएंगी, क्योंकि मिट्टी के टच से ही ये ज़्यादा फैलते हैं आजकल बरसात के मौसम में। तो हवा भी लगेगी अब नीचे जो पत्ते हमने निकाले हैं उनको निकालने से, और जो धूप है वो भी लगेगी पौधों की जड़ों में, तो फिर कीड़ों का अटैक बहुत कम हो जाएगा। और दूसरी बात है, जो हम पत्ते देखें पलट कर, हमें ऐसे चेक करते रहना चाहिए अपने पौधों को। तो पत्ते पलट कर देखें तो फिर जो नीचे वाले पत्ते होते हैं, देखिए इस तरह से वो भरे मिलते हैं हमें, तो उसको हम साबुन के पानी से, जैसे डिटर्जेंट ले लें कोई भी, अ, उसके सोप से, अ, के घोल से इसको साफ़ कर दें, शैम्पू के घोल से। और फिर, अ, हल, इसके ऊपर हमें या तो लस्सी या नीम ऑयल का स्प्रे कर देना चाहिए, तो उससे ये कीड़े मर जाते हैं, साफ़ हो जाते हैं, तो हमारे पौधे सुरक्षित हो जाएंगे। और एक चीज़ और है हमारे पास, जो इस मिट्टी की जो फंगस या कोई भी कीड़े मकोड़े या चींटियाँ चढ़ती हैं, जैसे ये पत्तों पर लगते हैं छोटे-छोटे कीड़े, तो इनको खाने के लिए चींटियाँ चढ़ती हैं हमारे पौधों के पत्तों पर, तो वो नुकसान नहीं करती हैं पौधों को, लेकिन जब चींटियाँ चढ़ती हैं तो पता चल जाता है कि इन पर फंगस ज़रूर लगी है। तो ये है हल्दी, और एक आधे से चम्मच से ही आप पूरे कंटेनर को सुरक्षित कर सकते हैं, ना ही चींटियाँ चढ़ेंगी और फंगस का भी कम अटैक होगा, तो हमारे पौधे सुरक्षित रहेंगे। जैसे पत्ते मुड़े से आप देख लें अपने पौधे के कि थोड़े-थोड़े पत्ते मुड़े हैं, तो फिर आप समझ जाइए कि पौधे में कोई ना कोई, अ, कीड़ा ज़रूर लगा हुआ है। तो इस तरह से आप अपने पौधों को बचा सकते हैं, कोई भी खर्च किए बिना, ज़्यादा खर्च नहीं कोई भी करना। इस तरह कोई भी आप अपना टूल लेकर और हल्की सी मिट्टी को गुड़ाई कर दीजिए और इसमें हल्दी छिड़क कर और फिर उसको मिक्स कर दीजिए तो चींटियाँ नहीं चढ़ेंगी और ना ही ये कीड़े फैलेंगे आपके जो गमला है, कंटेनर है जिसमें आपने पौधा लगाया है। इस तरीके से पौधे आप सुरक्षित कर सकते हो और अपना जो बरसात के मौसम में भी आपको कोई फंगिसाइड नहीं डालना है बाहर से और हल्का सा बस अपना ये है कि लस्सी का स्प्रे करेंगे, उससे आपके जो पौधों की ग्रोथ है वो भी अच्छी होगी, फ्लावरिंग फ्रूटिंग में भी सहायता करता है और फंगस को भी मारता है, फंगिसाइड होता है। तो खट्टी सी चार पाँच दिन की छाछ जो होती है उससे आप स्प्रे कर सकती हैं या फिर नीम ऑयल लेकर उसको स्प्रे कर सकते हैं। और हल्दी आप इस तरह से अगर छिड़क देंगे तो आपकी चींटियों से सुरक्षा भी हो जाएगी पौधों की और फंगस से भी। तो अगर आपको वीडियो इस तरह अच्छा लग गया हो, मेरा बताया हुआ है ये नुस्खा, तो please like कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार। और आप अपने पौधों को बरसात के इस मौसम में इस तरीके से सुरक्षित रख सकते हैं। इस थोड़ी सी जो आपकी रसोई में ही मौजूद है ये एक चीज़ हल्दी, तो इससे आप ऑर्गेनिक तरीके से अपने पौधों को बचा सकते हैं। कोई आपको बाज़ार वाला केमिकल ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी आपको स्प्रे वगैरह केमिकल वाली रासायनिक कोई भी दवाई छिड़कने की ज़रूरत नहीं है। तो आपके पौधे हेल्दी हो जाएंगे। आप देख रहे हो मेरे पौधे कितने हेल्दी हैं और अच्छे हैं, हरे भरे हैं और इसी छोटे से कंटेनर में लगे हुए हैं। मेरे तीन पौधे मैंने लगाए हुए हैं, तो थोड़ा थोड़ा गैप देकर मैंने लगा लिए हैं क्योंकि मेरे पास जगह की कमी रहती है तो पौधे ज़्यादा लगाती हूँ, तो इसलिए मैंने इस तरीके से लगाए हुए हैं तीन पौधे एक ही कंटेनर में। तो अगली वीडियो में फिर मिलूँगी और आपको देखिए इस तरीके से अपने पौधों को लगा लेना है और इस तरह से आप हेल्दी हेल्दी सब्जियां अपने पौधों से पा सकते हैं। आप ग्रोथ देख सकते हैं, फ्लावरिंग देख सकते हैं। तो फिर मिलते हैं।